चलिए फ्रंट आज बनाते हैं कस्टमाइज ओर्डर कस्टमर को संफलार चाहिए था और साथ में कोटेशन भी चाहिए थी तो मैंने पहले ड्राफ्ट करके उन्हें भेजा और उन्हें समझ में आ गया तो मैंने फैनली से बोर्ड में बनाया तो मैंने यहां पर यह 12 इंच ड हैं वाइट कलर से नीचे एक स्केच बना हुआ है तो संफलार का मैंने हाफ संफलार का स्केच बोर्ड में बना दिया उसके बाद आई टुक कलर्स एन आई स्टार्ट पेंटिंग तो संफलार में क्योंकि अलग-अलग लेयर ऑफ पेटल होती हैं तो आप देख सकते हैं दो इस वस फॉर डॉटर सो फाइनली मैंने यह वाइट कलर से बिया संफलार कोटेशन भी डाल दी अब यहां संफलार में टू लेयर्स हैं तो दोनों लेयर्स को अलग-अलग करने के लिए मैं यहां पर औरंज कलर का इस्तमाल कर रही हूं मैं औरंज कलर से लीव की जो शेप ह रही है और थोड़ी-थोड़ी लाइन्स भी एड़ कर रही हूं ताकि वो जो नाचरल लुक है संफलार का वो आए औरंज से काम करने के बाद उसके बाद मैंने ब्राउन कलर लिया लाइट उसको थोड़ा किया उसमें हलका सा ओरंज शेड मिक्स किया और मैंने अलग- पेटल्स को अलग-अलग हाइलाइट करते हुए जो उसके बीच में जो गैप से उनको डार कर किया क्योंकि जो नीचे का पोर्शन होगा जो डार्कनेस में हो डाक कलर से ही आएगा ठीक है तो मैंने लाइट इफेक्ट जो दिखाना था वो दिखाया है और इसके लिए मैंन ब्राउन कलर में औरेंज मिक्स करके थोड़ा सा पेटल्स को हाइलाइट किया है अब फ्लार का सेंटर वाला पार्ट क्योंकि पेटल्स के सांथ मिक्स होता वा नहीं दिख रहा है वो अलग से दिख रहा है तो उसको और बेटर डिफाइन करने के लिए मैं यहाँ पर पाने फ्लाट ब्रश को अगर बहुत यूज कर लेंगे तो वह इसी तरीके से बनता है अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल राउंड ब्रश जीरो नंबर का लेके उससे डॉट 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 बना सकते हैं चीक है तो मैंने इस तरीके से इसका सेंटर वाला प अब राउंड ब्रश जीरो नंबर का लीजिए और इससे जो सेंटर पार्ट है उसको आप और हाइलाइट करेंगे तो आप देख सकते हैं मेरे ब्रश के मुवमेंट्स जहां जहां फ्लाट ब्रश से काम नहीं बन पाया था वहां पर मैंने यह राउंड ब्रश लिया और इ इक डिफरेंट शेड ब्राउन का यह जैसे नीचे बहुत डाग ब्राउन था उसके उपर मैंने बॉर्ण सिया न टाइप का कलर लिया और उससे यह डॉट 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 अपने फ्लाट ब्रश से बनाती भी चल रही हूं हम अपने ब्राउन कलर को यहां पर यलो मिक्स करके उसी फ्लाट ब्रश से थोड़ा थोड़ा हम एक्स्ट्रा शेड भी इसमें लगा सकते हैं विकोज कभी भी प्लेन एक शेड नहीं होता नेचर में शेड में अलग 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 वेरियेशन होते हैं हमेशा अब किसी भी मंडाला डॉट आर्ट वाले टूल को ले सकते हैं या अगर नहीं भी है तो राउन ब्रश की टिप से आप यह कर सकते हैं तो यह डॉट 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 मैंने थोड़ दूर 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 रैंडम तरीके से यह संफलार के सेंटर में बनाए हैं इसके अलावा क्योंकि बोर्ड काफी खाली लग रहा था तो मैंने इन फ्लाड को कंटिन्यू किया और पूरे बोर्ड में मैंने रैंडम तरीके से जहां पर भी एम्टी स्पेसे थे वहां पर यह फ्लार्ड बना दिये अब आपने आपको अगर याद हो तो इसमें मैंने ब बहुत ही ओकोड लग रहा था और छोटा भी था तो मैंने उसको ब्लाक कलर से रीपेंट कर दिया तो इट इस बी सन फ्लार और इस तरीके से हम फ्लार्ड बनाते वे चलेंगे छोटे-छोटे और अपने बोर्ड को कंप्लीट करेंगे तो फाइनली यह पीस तो बनके बहु ते केर